पेरिस में हो रहे पैरालंपिक में जयपुर के Avani Lekhara 10 metre air rifle shooting में फाइनल में गोल्ड जीती। पेरिस में मौजूद हमारे खेल संवाददाता विमल मोहन ने बात की है गोल्ड पैनलिस्ट Avani Lekhara से, सुनिए।
शूटिंग में धमाका जारी है और शेटरू में एक बार फिर से अवनी ने धमाका किया है। पहले मनु ने किया था, यहाँ पर अवनी ने धमाका किया है और क्या कमाल की का इतिहास इन्होंने कायम किया है। पहले गोल्ड जीता टोक्यो में, फिर यहाँ भी गोल्ड जीता, डिफेंडिंग चैंपियन बना, यह आसान नहीं है। क्या कुछ गुजरा आप इस फाइनल के दौरान, आपकी जैसे शुरुआत रही, एक बार आप बीच में नीचे आई?
काफ़ी काफ़ी चैलेंजिंग था। बीइंग अ डिफेंडिंग चैम्पियन दोबारा थोड़ा थोड़ा ज़्यादा एक्सपेक्टेशंस होती हैं खुद से भी, थोड़ा ज़्यादा प्रेशर आता है। बट uh, मैंने अपना कामनेस को मेंटेन रखने की कोशिश करी, फोकस रखा uh, अपने प्रोसेस पे और uh, मैं ज़्यादा ये नहीं सोच रही थी कि क्या रैंकिंग चल रही है। I was just thinking कि मुझे अपना बेस्ट देना है अगले शॉट में and hopefully I was able to do that and win a medal.
अपनी सेलिब्रेट करने का तो खैर अभी टाइम ही नहीं है, लेकिन मदर से, कोच से क्या कॉम्प्लीमेंट मिला?
They were happy, they सब एवरीवन न्यू कि काफ़ी चैलेंजिंग होने वाला था ये मेरे लिए, बट uh, उनको मज़ा आया फाइनल देखने में।
मज़ा आया। आ, कोच सुमा, आप के लिए पिछली बार मेडल जीतना, फिर यहाँ बैक टू बैक जीतना, ये कितना बड़ा कारनामा है? आपने, आप खुद ओलंपिक खेली हैं, आप जानती हैं कि बैक टू बैक गोल्ड जीतना, बैक टू बैक मेडल जीतना है अपने बड़ी बात है, बैक टू बैक गोल्ड जीतना।
एक्चुअली uh, मैं कहूँगी कि uh, जब अपने को वापस अपना टाइटल uh, डिफेंड करना होता है वो बहुत ही चैलेंजिंग होता है and it's so technically I would say Avani definitely इस एडिशन में she was better than the last one, लेकिन the challenges were more mental and उसके लिए एक्चुअली काफ़ी तैयारी की कि फाइनल्स uh, की अच्छी प्रिपरेशन की और एंड
एक, एक बड़ी बात है कि जो तीन चार महीने पे इनका जो गॉल ब्लैडर का ऑपरेशन हो, उसके बाद यहाँ पे इतने कम टाइम में ये प्रिपरेशन बहुत बहुत डिफिकल्ट रहा होगा।
हाँ, स्पेशली जो गॉल ब्लैडर के बाद जो ऑपरेशन के बाद जो रिकवरी टाइम था वो ज़रूरत से ज़्यादा लंबा हो गया और you know दो महीने का ऑलमोस्ट ब्रेक हो गया एंड ब्रेक के साथ साथ जैसे बॉडी का स्ट्रेंथ भी कम हो जाता है और वो फिर से रिकवर करने का उतना टाइम था because already competition थे। तो इस सिचुएशन में I think you know बहुत you know एक uh, बहुत अच्छा इस्तेमाल किया उस टाइम को।
मुझे नहीं लगता आपने इससे बड़ा चैंपियन देखा
<laughs> डेफिनेटली not, इससे बढ़िया चैंपियन माइंडसेट नहीं देखा and I would like to definitely appreciate her personal physio as well. Sumita has done a great job in kind of getting her ready to.
और हंगर बाकी है अभी और, और भी मेडल्स का।
हाँ, वो तो बस रुकना नहीं है अभी। <laughs>
आपकी मदर भी यहाँ है, अपनी मदर और टीम का जो एफर्ट है वो बताइए जरा।
ऑब्वियसली मम्मा हैज़ बीन मतलब मेरे साथ रही हैं स्टार्टिंग से मेरे सारे मैचेस में, और uh, अभी बीच में मैंने थोड़ा इंडिपेंडेंट होना शुरू किया था, बट आई वाज लाइक नहीं, पैरालंपिक गेम्स में मुझे मम्मा की बहुत नीड है एंड uh, वो मेरे साथ आई and you know specially leaving all the work at home, coming here, supporting your child, और पूरा time she was just praying to God हमेशा, मतलब फाइनल, uh, वो खुद मुझसे ज़्यादा इतना इंटू है स्पोर्ट में, इतना ज़्यादा, uh, मतलब उनसे उतना ज़्यादा हार्ट बीट उनकी बढ़ जाती है, उनसे देखा <laughs> नहीं जाता है कभी-कभी।
फाइनल के दौरान भी।
तो या काफ़ी मतलब she is like my lucky charm.
आप इंस्पायरिंग चैंपियन हैं, एक आप दर्शकों के लिए बोलिए, आप, आप बच्चों को काफ़ी इंस्पायर करेंगे, बच्चों को, हम सबको इंस्पायर कर रही हैं।
मैं यही बोलना चाहूँगी कि, अ, अ, नो मैटर अभी क्या चल रहा है आपकी लाइफ में, अगर आप कोशिश करते रहेंगे और हार नहीं मानेंगे तो आई गेस आपको ज़रूर सक्सेस मिलेगी। हो सकता है थोड़ा जल्दी मिले, हो सकता है थोड़ा लेट मिले, पर मिलेगी ज़रूर।
अवनी और Suma, thank you so very much NDTV से बात करने।
Thank you, thank you.
Thank you, thank you.
Thank you so much.